Hello dear students, welcome to all in Willing Learner. आज मैं आप सभी से बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूं। यदि आज का डिस्कशन आपको समझ में आ जाता है तो यह डिस्कशन कंप्लीटली आपकी लाइफ को चेंज कर देगा, क्योंकि आप यदि लाइफ में कुछ भी बनना चाहते हैं, आपके लाइफ का कुछ भी एम होगा, आप कुछ भी अपनी लाइफ में करना चाहते हैं, चाहे आप डॉक्टर बनना चाहते हो, आईएएस बनना चाहते हैं, SSC की नौकरी करना चाहते हैं, रेलवे में नौकरी करना चाहते हैं, या फिर किसी फील्ड में आप जॉब करना चाहते हैं, तो आपको अपने बेस को स्ट्रॉन्ग करना ही पड़ता है। यदि बेस स्ट्रॉन्ग नहीं है तो इमारत कैसे खड़ी होगी? तो बेस हमें बनाना है। तो बेस के लिए आपको स्कूल की NCERT को डीपली पढ़ना होगा, और डीपली कैसे पढ़ना है वो आज मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि आप स्कूल के बाद जब कंपटीशंस के एग्जाम में बैठते हैं तो वहां पर क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं, NCERT के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बट वहां हमें लगता है कि अरे नहीं, ये क्वेश्चन बहुत मुश्किल हो गया, बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है, हमें तो आता ही नहीं। फिर हम उस चीज को रिवाइज करते हैं। तो क्यों ना हम ऐसा करें कि पहले से ही अपने बेस को स्ट्रॉन्ग करके चलें कि आगे की जर्नी में हमें दिक्कत ही ना हो। जो बेसिक चीजें हैं वो हमें कम से कम आनी तो चाहिए। अगर बेसिक नहीं आएगी तो आगे तो कुछ है ही नहीं। फिर आप दो साल तीन साल पीछे का पढ़िए, फिर रिवाइज कीजिए, फिर लर्न कीजिए, तो उसमें टाइम वेस्ट करने से फायदा नहीं है। तो आज हमारा कंप्लीटली जो डिस्कशन होगा वो NCERT को लेकर होगा। आखिरकार NCERT इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है? आपने अभी हाल ही में एक न्यूज देखा होगा, 2021 की आईएएस टॉपर कौन रही? श्रुति शर्मा। श्रुति शर्मा आईएएस की टॉपर है, 2021 की फर्स्ट रैंक है इनकी। आप किसी भी इंस्टीट्यूशन में चले जाएंगे आईएएस की प्रिपरेशन के लिए यदि हम जाएं तो सबसे पहला जो वर्क वो आपको बताते हैं, सबसे पहला आपको जो पढ़ना होता है वो NCERT की बुक बोलते हैं कि आप NCERT की बुक पढ़ो। सिक्स से स्टार्ट करो, NCERT की बुक्स पढ़ना शुरू करो, ट्वेल्थ तक की बुक पढ़ो, क्योंकि ये बेस है और यहीं से क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं मैक्सिमम। अब एक ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है उसको भी मैं आपको डिस्कस करने वाला हूं। यदि हम बात करें जैसे आप SSC का एग्जाम देंगे, अब ये लेवल थोड़ा सा ऊपर है आपसे, बट इनको समझना है। जब आप ट्वेल्थ में पहुंच जाते हैं तो आप देखते हैं कि कंपटीशंस की भी एक दुनिया है, एक कंपटीशंस की दुनिया है। स्कूल की दुनिया अलग है, कॉलेज की लाइफ अलग है, but competitions life, real life की जो स्टार्टिंग है वो कंपटीशन लाइफ में ही है। तो कंपटीशन लाइफ में जब आएंगे तो SSC का है एग्जाम, वहीं रेलवे है जो आप में से आपके घर परिवार में या अदर नेबर्स कोई होगा गवर्नमेंट जॉब में तो उनसे भी आप डिस्कस कर सकते हैं। SSC, रेलवे, वहीं यदि हम बात करें यूपीएससी, अब यूपीएससी में आईएएस का भी एग्जाम आ जाता है क्योंकि यूपीएससी कंडक्ट कराती है इसको, आईएएस के एग्जाम को। तो आईएएस है, तो आईएएस की यदि मैं बात करूं तो जो आईएएस की जॉब है उसके लिए बेसिक चीज क्या है, NCERT आपको पढ़ना है। अब NCERT कैसे पढ़ना है, कैसे यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए यदि मैं बात करूं मैथमेटिक्स की, तो मैथमेटिक्स में जब हम SSC रेलवे का एग्जाम देते हैं या अदर कंपटीशन एग्जाम देते हैं तो वहां पर आपने मैथ्स में पढ़ा होगा पॉलीगन। क्या पढ़ा होगा? पॉलीगन। और पॉलीगन्स जैसे ट्रायंगल है, ट्रायंगल पॉलीगन है, वहीं रेक्टेंगल क्या है, पैरेललोग्राम है, ये सभी क्या है, पॉलीगन्स है। अब इन पॉलीगन्स के एंगल्स कितने होते हैं, जैसे ये थ्री साइड्स है तो नंबर ऑफ साइड्स यहां पर क्या है, थ्री है। तो यहां पर इनका sum of angles of triangle कितना होता है, 180 डिग्री होता है। बट ये कैसे फाइंड आउट हुआ, तो इसके लिए फॉर्मूला यूज होता है n minus two into क्या होगा, 180, ये फॉर्मूला है। अब n की वैल्यू थ्री, because side क्या है यहाँ पे थ्री, तो three minus two into one eighty कितना हो गया, 180। अब वहीं क्वाड्रिलेटरल की बात करें तो क्वाड्रिलेटरल में साइड क्या हो जाएगी, four minus two into one eighty कितना हो गया, 360। अब यही चीज कंपटीशंस के एग्जाम में आपको पढ़ाई जाती है और यही आप यदि एट्थ क्लास में ही समझ लें तो हमें वहां पर पढ़ने की जरूरत है क्या, कंपटीशंस चुटकियों में क्लियर होगा। तो सभी के लिए बेसिक आना जरूरी है, बेसिक बुक्स को पढ़ना जरूरी है और बेसिक बुक क्या है, NCERT है। वहीं यदि हम बात करें साइंस की, तो साइंस में जब आप पढ़ेंगे तो आपने पढ़ा होगा lysosome. Lysosome is a suicidal bag of the cell. Cell का जो सुसाइडल बैग होता है, आत्मघाती थैली किसे कहा जाता है, कोशिका का, तो वो क्या आपका लाइसोसोम। अब यही आपको पढ़ना है कंपटीशन एग्जाम में। वहीं power house of the cell क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होता है। ये सभी जब आप सेल का डिस्कशन करेंगे क्लास टेंथ में, नाइन्थ में, तो वहां पर आपको पढ़ने को मिलेगा। माइटोकॉन्ड्रिया हो गया तो power house of the cell, यही कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है। तो कंपटीशन एग्जाम में क्या अलग है, कुछ भी नहीं, NCERT ही तो पूछ रहे हैं आपसे। वही यदि हम बात करें SST की, तो SST में डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स कौन लेकर आया, लॉर्ड डलहौजी। ये क्लास एट्थ में है, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स का कॉन्सेप्ट एट्थ क्लास की SST में है। वहीं नाइन्थ में फर्स्ट चैप्टर है ज्योग्राफी का, साइज एंड लोकेशंस। अब वहां से ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कंपटीशन एग्जाम में कि इंडिया किस हेमिस्फीयर में है, तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। इंडिया किस हेमिस्फीयर में है? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। अब ये हेमिस्फीयर है, हेमिस्फीयर, अब ये नॉर्थ, ये हो गया साउथ, तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में इंडिया है। अब ये नॉर्थ में भी यदि हम पार्ट करें तो नॉर्थ ईस्ट में आ जाता है आपका इंडिया। तो ये सभी कहाँ है? स्कूल की बुक्स में है, NCERT में है। तो हमें NCERT को डीपली पढ़ना होता है। वहीं यदि हम बात करें नेपोलियन बोनापार्ट की, नेपोलियन बोनापार्ट कहां से बिलोंग करता था? फ्रांस से। ये आपका क्लास टेंथ में है। वहीं ये इलेवन ट्वेल्थ में यदि हम बात करें कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ने को मिलता है, तो सभी NCERT का ही तो पार्ट है। अब इक्वालिटी, फ्रैटर्निटी, इंटेग्रिटी, इंटीग्रिटी, ये सब वर्ड्स कहां से आए? तो ये फ्रांस की क्रांति से आते हैं। तो ये सभी चीजें आपके स्कूल बुक्स में है। कॉन्स्टिट्यूशन कब बना? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। लागू कब होता है? तो 26 जनवरी 1950 को। सब कहाँ है? इलेवन ट्वेल्थ की बुक की में है, SST की बुक में है, पॉलिटिक्स की बुक में है। तो आपको उनको पढ़ना है, उनको मैं आपको डीपली पढ़ाऊंगा अपने चैनल विलिंग लर्नर पे। जो हमारा विलिंग लर्नर चैनल है, इस पर आपको डीपली क्लासेस मिलेगी NCERT की, क्योंकि NCERT अगर आपने डीपली पढ़ी तो आप आईएएस, SSC, रेलवे किसी भी एग्जाम को आप क्रैक कर सकते हो। और NCERT डीपली पढ़ने को मिलेगा आपको हमारे चैनल विलिंग लर्नर पे। कोई भी क्वेश्चन हो आपका, कैसा भी क्वेश्चन हो, आपको डिस्कस करना है, पूछना है, तो आप टेलीग्राम चैनल जो है हमारा, आप टेलीग्राम इससे आप ज्वाइन कर लें इसको। टेलीग्राम भी हमारा विलिंग लर्नर ही है। इंस्टाग्राम पे आप क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। विलिंग लर्नर ऑफिशियल यहां पर आप ऐड कर देंगे तो आप इंस्टा से भी ज्वाइन हो जाएंगे, फेसबुक पेज पे भी ज्वाइन हो जाएंगे विलिंग लर्नर से। तो ये सभी आपके बेनिफिट्स के लिए है। और NCERT को डीपली पढ़ाऊंगा मैं आपको, वहीं साइंस, SST और आपका मैथमेटिक्स, कैसा भी क्वेश्चन हो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं। और हम इस तरीके से पढ़ेंगे कि जब आप इलेवन ट्वेल्थ क्रॉस कर जाओगे तो आप कंपटीशंस का जब एग्जाम दोगे तो वहां पर आपको सभी बिल्कुल क्वेश्चंस हलवा लगने लगे। इस तरीके से हम पढ़ने की कोशिश करेंगे NCERT को। So guys, best of luck, share and subscribe Willing Learner. Thank you very much.